Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? और आज हम लोग करने आ गए हैं class 12 की बची हुई यूनिट को कंप्लीट। I hope कि Audiobook आपकी NEET की तैयारी में, आपके हिंदी मीडियम वाले जो बच्चे हैं हमारे, उनकी तैयारी में ज़रूर हेल्प कर रही होगी, क्योंकि जनरली हिंदी मीडियम में आपको Ncert audiobooks तो अवेलेबल हैं ही नहीं यूट्यूब में। एंड इसीलिए मैंने बच्चों की रिक्वेस्ट पे बनाया कि मेरे लिए तो आप सभी लोग बराबर हैं। एंड मुझे जिस तरह से मैंने इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए Ncert audiobook record करी, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आप लोगों के लिए भी उसी तरह से रिकॉर्ड करूँ। तो धीरे धीरे करते करते टाइम लग गया काफ़ी, बट इलेवेंथ की कंप्लीट हो चुकी है और कंपाइल्ड Audiobook आप देख सकते हैं playlist में जा कर के। ट्वेल्थ की भी ऑलमोस्ट कंप्लीट है, सिर्फ ये लास्ट की जो यूनिट है आपकी एक बची हुई है reproduction यूनिट, तो उसको भी मैं जल्दी से कंप्लीट करके आप लोगों को कंपाइल्ड फॉर्म में प्रोवाइड कर दूँगी। आज मैं इसका chapter 1 करने जा रही हूँ, जीवों में जनन। हालांकि ये न्यू Ncert में हट गया है चैप्टर, बट मैं फिर भी इसको रिकॉर्ड इसलिए कर रही हूँ क्योंकि अभी जो NEET की एग्ज़ाम आपका होने वाला है उसमें इससे क्वेश्चंस हैं, वो चैप्टर NEET के सिलेबस से भी नहीं हटा है। नेक्स्ट ईयर या मे बी आगे आने वाले सालों में हो सकता है कि अपडेट होने के बाद में ये चैप्टर्स जो Ncert से रिमूव कर दिए गए हैं ये आपके NEET syllabus से भी हट जाए, बट अभी जो अपकमिंग एग्ज़ाम है आपका उसमें ये चैप्टर आ रहा है, तो इसलिए मैं इसका रिकॉर्ड आप लोगों के लिए अवेलेबल करा रही हूँ। एंड I hope कि आप लोग मेरे मोटिवेशनल एंड जो मैं क्वेश्चंस के आपके और साथ ही साथ जो 1 मिनट बायोलॉजी के वीडियोस आपके लिए बना रही हूँ वो आप लोग ज़रूर देख रहे होंगे, क्योंकि वो PYQ बेस्ड आपके वीडियोज़ हैं। एंड बहुत जल्दी मैं आप लोगों के साथ में क्वेश्चन प्रैक्टिस के भी वीडियोज़ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और जल्दी से शुरू करते हैं अध्याय 1, जीवों में जनन। प्रत्येक जीव केवल कुछ निश्चित समय तक ही जीवित रहता है। जीव के जन्म से उसकी प्राकृतिक मृत्यु तक का यह काल उस जीव की जीवन अवधि को निरूपित करता है। चित्र 1.1 में कुछ जीवों की जीवन अवधि दिखाई गई है। बहुत से अन्य जीवों के चित्र प्रस्तुत किए गए हैं। इन चित्रों को देखकर इनके बारे में पता लगाकर दिए गए रिक्त स्थान में आपको उनकी जीवन अवधि के बारे में लिखना है। चित्र 1.1 में निरूपित जीव की जीवन अवधि का परीक्षण कीजिए। क्या यह दोनों बातें रोचक और कौतूहलपूर्ण नहीं है कि यह अवधि कम से कम एक दिन या फिर अधिक से अधिक कुछ हजार वर्ष हो सकती है? इन दोनों चरम सीमाओं के मध्य अधिकांश जीवित जीवों की जीवन अवधि बनी रहती है। आप शायद इस बात पर ध्यान देंगे कि किसी जीव की जीवन अवधि का आवश्यक रूप से आकार से संबंध नहीं है। कौवा और तोता के आकार में कोई अंतर नहीं होता, फिर भी इन दोनों की जीवन अवधि में बहुत अंतर होता है। ठीक इसी प्रकार से आम के वृक्ष की जीवन अवधि पीपल के वृक्ष की तुलना में बहुत कम होती है। जीवन अवधि भले ही कितनी ही हो, परंतु प्रत्येक जीव की मृत्यु सुनिश्चित है। दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि एक कोशी जीवों को छोड़कर कोई भी जीव अमर नहीं है। हम क्यों कहते हैं कि एक कोशिकीय जीव को प्राकृतिक मृत्यु नहीं होती? इस वास्तविकता को जानते हुए क्या आपको आश्चर्य नहीं होता कि हजारों वर्षों से पृथ्वी पर पादपों, तथा पशु पक्षियों की विभिन्न स्पीशीज की विशाल संख्या विद्यमान है। जीवित जीवों में कुछ प्रक्रियाएं अवश्य ही ऐसी हैं जिनमें ये निरंतरता सुनिश्चित होती है। हाँ, यहाँ हम जनन का उल्लेख कर रहे हैं जिसे हम निश्चित मानते हैं। यहाँ पे आपको भिन्न भिन्न जीव दिए हुए हैं जिनकी आयु आपको लिखनी है। जीवों में जनन को यहाँ एक जीव विज्ञानी प्रक्रम के रूप में परिभाषित किया गया है, जिसमें एक जीव अपने समान एक छोटे से जीव को जन्म देता है। संतति में वृद्धि होती है और उनमें परिपक्वता आती है तथा इसके बाद वह नई संतति को जन्म देती है। इस प्रकार जन्म, वृद्धि तथा मृत्यु चक्र चलता रहता है। जनन प्रजाति में एक पीढ़ी के बाद दूसरी पीढ़ी में निरंतरता बनाए रखती है। आप बाद में अध्याय पाँच में अध्ययन करेंगे कि किस प्रकार अनुवांशिक विविधता जनन के दौरान सृजित या वंशागत होती है। जीव विज्ञानी संसार में व्यापक विविधता पाई जाती है तथा प्रत्येक जीव अपने को बहुगुणित करने तथा संतति उत्पन्न करने के लिए अपनी ही विधि विकसित करता है। जीव किस प्रकार से प्रजनन करता है, उसके वास, उसकी आंतरिक शरीर क्रिया, विज्ञान तथा अन्य कई कारक सामूहिक रूप से उत्तरदायी हैं। जनन प्रक्रिया दो प्रकार की होती है, जो एक अथवा दो जीवों के बीच भागीदारी पर आधारित रहती है। जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा युग्मक निर्माण की भागीदारी के साथ अथवा इसकी अनुपस्थिति में हो तो वह जनन लैंगिक अलैंगिक कहलाता है। जब दो जनक जनन प्रक्रिया में भाग लेते हैं तथा नर तथा मादा युग्मक में युग्मन होता है तो यह लैंगिक जनन कहलाता है। 1.1 अलैंगिक जनन। इस विधि में एकल जीव संतति उत्पन्न करने की क्षमता रखता है। इसके परिणाम स्वरूप जो संतति उत्पन्न होती है वह केवल एक दूसरे के समरूप ही नहीं बल्कि अपने जनक के एकदम समान होती है। क्या यह संतति आनुवांशिक रूप से भी एक समान अथवा भिन्न होती है? आकारिकी तथा आनुवांशिक रूप से एक समान जीवों के लिए क्लोन शब्द की रचना की गई है। आइए जीवों के विभिन्न वर्गों के मध्य पाए जाने वाले अलैंगिक जनन के विस्तृत रूप का अध्ययन करें। अलैंगिक जनन सामान्य रूप से एकल जीव, पादप तथा जीव आदि में पाया जाता है। प्राजीव तथा एक केंद्रीय जीव प्रोटिस्टा एवं मोनेरा में जनन कोशिका दो में विभक्त होकर नए जीवों को जन्म देती है। चित्र 1.2 आप देख सकते हैं। अतः इन जीवों में समसूत्री कोशिका विभाजन एक प्रकार से जनन की क्रिया विधि है। बहुत से एकल कोशिका जीव द्विखंडन यानी बाइनरी फिजन से उत्पन्न होते हैं, जिनमें एक कोशिका दो भागों में विभक्त होती है और प्रत्येक भाग एक वयस्क जीव के रूप में तीव्रता से पूर्वक तीव्रता पूर्वक वृद्धि कर जाता है, जैसे अमीबा और पैरामीशियम। यहाँ पे आपको मैं अमीबा का दिखाती हूँ चित्र, ये बाइनरी फिजन। ईस्ट में यह विभाजन एक समान नहीं होती तथा छोटी कलिकाएं उत्पन्न होती हैं, इसे बडिंग कहते हैं, जो प्रारंभ में तो जनक कोशिका से जुड़ी रहती है और बाद में अलग होकर एक नए ईस्ट जीव में परिपक्व हो जाती है। विषम परिस्थितियों में अमीबा अपने पादाभ संकुचित कर लेता है तथा अपने परिक्षेत्र में एक त्रिस्तरीय कठोर आवरण स्रावित करता है, जिसे सिस्ट कहते हैं। इस परिघटना को पुटी भवन कहते हैं। अनुकूलन परिस्थितियों के पुनरागमन पर पुटीकृत अमीबा बहुखंडन द्वारा विभाजित होता है तथा अनेक सूक्ष्म अमीबा तथा बीजाणु अमीबाब यानी स्यूडोपोडियोस्पोर्स उत्पन्न करता है। पुटी की भित्ति के फट जाने से यह बीजाणु परिक्षेत्र के माध्यम में विमोचित हो जाते हैं। इनसे अनेक अमीबा विकसित होते हैं। इस प्रक्रिया को बीजाणु जनन कहते हैं। फंजाई जगत के सदस्य तथा साधारण पादप जैसे शैवाल विशेष अलैंगिक जननी संरचनाओं द्वारा जनन करते हैं। चित्र 1.3, let me show you diagram. This is 1.3। यहाँ पे आप देख लीजिए, आ Chlamydomonas, Penicillium and hydra and sponge. इन संरचनाओं में अत्यंत ही सामान्य संरचनाएं अलैंगिक चल बीजाणु जूस्पोर्स हैं, जो सामान्यतः सूक्ष्मदर्शी चलनशील संरचनाएं होती हैं। अन्य सामान्य अलैंगिक जनन संरचनाएं कोनिडिया, पेनिसिलियम, कलिका, हाइड्रा तथा जेम्यूल स्पंज होते हैं। कक्षा 11 में आपने पादपों के कायिक जनन के बारे में अवश्य ज्ञान प्राप्त किया होगा। आपका क्या विचार है कि कायिक जनन भी एक प्रकार का लैंगिक जनन है? आप ऐसा क्यों सोचते हैं? क्या क्लोन शब्द कायिक जनन से उत्पन्न संतति के लिए उपयोज्य है? जबकि जंतुओं तथा अन्य साधारण जीवों में अलैंगिक शब्द का प्रयोग स्पष्ट रूप से तथा पादपों में इसका शब्द का प्रयोग निरंतर किया जाता है। पादपों में कायिक प्रवर्धन की इकाई जैसे सर, प्रकंद, शकरकंद, बल्ब, भूस्तरी यानी ऑफसेट सभी नई संतति को पैदा करने में सामर्थ्य रखते हैं। चित्र 1.4, let me show you diagram. ये आप इसके सारे डायग्राम्स देख सकते हैं। ये संरचनाएं कायिक प्रवर्ध यानी प्रोपेग्यूल कहलाती हैं। चूंकि इन संरचनाओं के निर्माण में दो जनक भाग नहीं लेते, अतः यह अलैंगिक जनन ही होगा। कुछ जीवों में यदि शरीर अनेक टुकड़ों में विभक्त हो जाता है तो प्रत्येक भाग वृद्धि करके नए जीव में विकसित हो जाता है जो संतति उत्पत्ति में सक्षम होते हैं। यह भी अलैंगिक जनन की एक विधि है जिसे पुनरुद्भवन कहते हैं। आपने निश्चित तौर पर जलाशयों की महाविपत्ति यानी वाटर हाइसिंथ अथवा बंगाल के आतंक के बारे में अवश्य सुना होगा। यह कुछ भी नहीं बल्कि जलीय पादप वाटर हाइसिंथ है जो ठहरे जल में सर्वाधिक वृद्धि करने वाला खरपतवार है। यह जल से ऑक्सीजन खींच लेता है जिसके परिणाम स्वरूप मछलियाँ मर जाती हैं। आप इसके बारे में और अधिक अध्याय 13 और 14 में पढ़ेंगे। आपको जानकर रोचक लग सकता है कि इस पादप का भारतवर्ष में आगमन मात्र इसमें सुंदर आकार के पुष्प तथा पत्तियों के कारण हुआ। यद्यपि यह कायिक प्रवर्धन द्रुत गति से कर सकता है और अल्प समय में ही संपूर्ण जलाशय पर फैल जाता है और अपने आप से जलाशय को ढक देता है। इससे छुटकारा पाना बहुत ही कठिन होता है। क्या आप इस तथ्य से परिचित हैं कि आलू, गन्ना, केला, अदरक, डहेलिया जैसे पादपों की खेती किस प्रकार की जाती है? क्या आपने आलू के कंद पर स्थित कलिका, जिसे आँख भी कहते हैं, से और केले तथा अदरक के प्रकंद से नन्हा सा पादप निकलते हुए देखा है?
जब आप ध्यानपूर्वक उपर्युक्त सूचीबद्ध पादपों में से विकसित होने वाले प्लांटलेट्स की उत्पत्ति स्थानों का निर्धारण करने का प्रयत्न करेंगे, तब आप पाएंगे कि अधिकतर इन पादपों के रूपांतरित स्तंभों में उपस्थित नोड्स से उत्पन्न होती है। जब ये नोड्स नमी युक्त मृदा अथवा जल के संपर्क में आते हैं, तब इनके मूल यानी रूट्स तथा नए पादप उत्पन्न होते हैं। ठीक इसी प्रकार ब्रायोफाइलम की पत्तियों में कटे किनारों से एडवेंटिशियस कलिकाएं उत्पन्न होती हैं। माली लोग तथा किसान पादपों के इस गुण सामर्थ्य का पूरा लाभ उठाते हुए ऐसे पादपों का बड़े पैमाने में प्रवर्धन करते हैं। ध्यान देने योग्य बा, एक रोचक बात यह है कि अपेक्षाकृत साधारण जीवों में अलैंगिक जनन की सामान्य विधि है, जैसे कि शैवाल तथा फंजाई, और ये प्रतिकूल परिस्थितियों के आरंभन से पूर्व जनन के लैंगिक विधि की ओर बढ़ने लगती हैं। यह पता करें कि किस प्रकार लैंगिक जनन प्रतिकूल परिस्थितियों में इन जीवों को जीवित रहने में सहायता करता है। लैंगिक जनन ऐसी परिस्थितियों में सफलतापूर्वक क्यों संपन्न होता है? उच्च श्रेणी के पादपों में दोनों विधियों लैंगिक तथा लैंगिक जनन द्वारा जनन देखा गया है। दूसरी ओर अधिकांश जंतुओं में जनन का केवल लैंगिक विधि ही होती है। 1.2 लैंगिक जनन। लैंगिक जनन के अंतर्गत एक से जीव अथवा अभिमुख लिंग वाले भिन्न जीवों द्वारा नर तथा मादा युग्मकों का निर्माण शामिल है। यह युग्मक आपस में मिलकर जाइगोट का निर्माण करते हैं, जिससे आगे चलकर नए जीव का निर्माण होता है। यह लैंगिक जनन की तुलना में एक विस्तृत, जटिल तथा धीमी प्रक्रिया है। नर तथा मादा युग्मकों के युग्मन से जो लैंगिक जनन संपन्न होता है, उसके परिणाम स्वरूप जो संतति उत्पन्न होती है वह अपने जनकों के अथवा आपस में भी समरूप नहीं होती है। पादप, जंतु अथवा फंजाई जैसे वैविध्यपूर्ण जीवों के अध्ययन से पता चलता है कि यद्यपि यह बाह्य आकार की आंतरिक संरचनाओं और शरीर क्रिया विज्ञान में एक दूसरे से अलग हैं, परंतु जब ये लैंगिक प्रजनन के लिए एक दूसरे के निकट आते हैं तब ये एक जैसे पैटर्न को अपनाते हैं और ये एक आश्चर्य की बात है। आइए सबसे पहले उन समान विशिष्टताओं पर चर्चा करें जिन इन विधि विविध जीवों में सामान्य है। सभी जीव अपने जीवन में वृद्धि के एक निश्चित अवस्था एवं परिपक्वता तक पहुंचते हैं। इसके पश्चात ही लैंगिक जनन कर सकते हैं। वृद्धि का यह काल किशोरावस्था की प्रावस्था कहलाता है। पादपों में एक कायिक प्रवस्था कहलाती है। यह प्रावस्था विभिन्न जीवों में अलग अवधि की होती है। किशोरावस्था कायिक प्रवस्था की समाप्ति ही जनन प्रवस्था का आरंभ है। इस प्रवस्था को उच्च पादपों में आसानी से तब देखा जा सकता है जब उनके पुष्प आने लगते हैं। गेंदा, धान, गेहूं, नारियल, आम आदि पेड़ों पर पुष्प लगने में कितना समय लगता है? कुछ पादपों में पुष्पीकरण एक से अधिक बार होता है, तब इस अंतर पुष्पन की अवधि को क्या कहेंगे, किशोरावस्था अथवा वयस्कता? अपने क्षेत्र में लगे कुछ वृक्षों का निरीक्षण करो। क्या प्रतिवर्ष इन वृक्षों पर उसी माह में पुष्प लगते हैं जिस माह में पिछले वर्ष लगे थे? क्या आप ऐसा क्यों सोचते हो कि आम, सेब, कटहल आदि जैसे फल मौसमी होते हैं? क्या कुछ पादप ऐसे भी हैं जिनमें वर्ष भर पुष्पीकरण होता रहता है तथा कुछ में मौसम के आधार पर पुष्प निकलते हैं? पादप वार्षिक तथा द्विवार्षिक किस्मों के होते हैं। यह भी सभी यह सभी स्पष्टता कायिक जनन तथा जीवमान प्रवस्थाओं को प्रदर्शित करते हैं, परंतु बहुवर्षीय जातियों में इन प्रवस्थाओं को स्पष्ट रूप से परिभाषित करना कठिन होता है।
कुछ पादप असामान्य रूप से पुष्पीकरण की क्रियाविधि को प्रदर्शित करते हैं। इनमें से कुछ जैसे बांस की जाति के पादप अपने पूरे जीवन काल में सामान्यतया 50 से 100 वर्षों के बाद केवल एक बार पुष्प पैदा करते हैं। परिणाम स्वरूप एक बड़ी संख्या में फल उत्पन्न होते हैं और मर जाते हैं। एक अन्य पादप स्ट्रेलो स्ट्रोबिलेंथस कुनियाना नीला कुरेंजी 12 वर्षों में एक बार पुष्प उत्पन्न करता है। आप में से अधिकांशतः यह जानते होंगे कि इस पादप में सितंबर अक्टूबर 2006 के दौरान इतने पुष्प पैदा किए जिसके परिणाम स्वरूप केरल, कर्नाटक तथा तमिलनाडु के पहाड़ी क्षेत्रों में सड़क के किनारे पर पुष्पों का कालीन सा बिछा दिखाई पड़ा, जिस दृश्य से सैलानियों की एक बहुत बड़ी संख्या इनकी ओर आकर्षित होती है। अधिकतर प्राणियों की किशोरावस्था की समाप्ति उनके प्रजनन व्यवहार के पूर्व उनकी शारीरिकी एवं आकारिकी के बदलाव से प्रकट होती है। विभिन्न जीवों में जनन प्रावस्था भी विविध अवधि की होती है। क्या आप मानव में पाए जाने वाले परिवर्तनों की सूची तैयार कर सकते हैं जिनसे जनन परिपक्वता का पता लग सके? प्राणियों में उदाहरणता पक्षी क्या वर्ष भर अंडे देते रहते हैं अथवा क्या यह किसी मौसम में संबंध घटनाक्रम है? मेढक और छिपकली में यह प्रक्रिया कैसे होती है? आप देखेंगे कि प्रकृति में रहने वाले पक्षी केवल विशेष मौसम के आने पर ही अंडे देते हैं। यद्यपि संरक्षण में रखे जाने वाले पक्षियों में वर्ष भर अंडे देने की क्षमता उत्पन्न की जा सकती है। ऐसे मामलों में अंडे देने का कार्य जनन क्रिया से संबंधित न होकर इसके बड़ी पैमाने में व्यापार के लिए उत्पत्ति है, जो मात्र मानव कल्याण ही कहा जा सकता है। जनन प्रवस्था के दौरान अपरास्तनी मादा के अंडाशय की सक्रियता में चक्रिक तथा सहायक वाहिका और हार्मोन में परिवर्तन आने लगते हैं। नॉन प्राइमेट स्तनधारियों जैसे गाय, भेड़, चूहों, हिरन, कुत्ता, चीता आदि में जनन के दौरान ऐसे चक्रिक परिवर्तन देखे गए हैं। इन्हें ओएस्ट्रस साइकिल कहते हैं, जबकि प्राइमेट्स में यह ऋतुस्राव चक्र कहलाता है। अधिकांश स्तनधारियों, विशेषकर जो प्राकृतिक रूप से वनों में रहते हैं, अपने जनन प्रवस्था के दौरान अनुकूल परिस्थितियों में ऐसे चक्रों का प्रदर्शन करते हैं। इसी कारण इन्हें ऋतुनिष्ठ अथवा मौसमी प्रजनक कहते हैं। अधिकांशतः स्तनधारी अपने पूर्ण जनन काल में जनन के लिए सक्रिय होते हैं, इसी कारण इन्हें सतत प्रजनक कहते हैं। इस तथ्य से सभी परिचित हैं कि हम सभी आयु में बढ़ते हैं। यदि हम लंबी आयु तक जीवित रहें, परंतु वृद्ध होने का क्या अर्थ है? प्रजनन आयु की समाप्ति को जीर्णता या वृद्धावस्था के मापदंड के रूप में माना जा सकता है। शरीर में जीवन की अवधि के अंतिम चरण में सहवर्ती परिवर्तन होने लगते हैं। वृद्धावस्था अंततः मृत्यु तक ले जाती है। पादप तथा प्राणियों दोनों में तीनों अवस्थाओं प्रवस्थाओं के बीच संक्रमण के लिए हार्मोन उत्तरदायी पाए गए हैं। हार्मोन तथा कुछ विशेष पर्यावरणीय कारकों के बीच परस्पर क्रियाएं जीवों के जनन क्रियाओं तथा व्यावहारिक अभिव्यक्तियों को नियंत्रित करती है। लैंगिक जनन की कुछ घटनाएं। परिपक्वता प्रवस्था प्राप्त करने के पश्चात सभी लैंगिक जनन करने वाले जीव कुछ घटनाएं एवं प्रक्रियाएं प्रदर्शित करते हैं जिनमें महत्वपूर्ण मूलभूत समानता होती है। यद्यपि लैंगिक जनन से संबद्ध संरचनाएं जीवों में एकदम भिन्न होती हैं, यद्यपि विस्तृत एवं जटिल होने के बावजूद जीवों में लैंगिक जनन की घटनाएं एक नियमित क्रम का अनुपालन करती हैं। लैंगिक जनन एक प्रजाति के नर एवं मादा द्वारा उत्पन्न युग्मक के युग्मन द्वारा विशिष्टीकृत होता है। सुविधा के लिए क्रमबद्ध घटनाओं को तीन भिन्न भिन्न अवस्थाओं निषेचन पूर्व, निषेचन तथा निषेचन निषेचन पश्चात में विभक्त किया जा सकता है। 1.2.1 निषेचन पूर्व घटनाएं। इसके अंतर्गत युग्मकों के संयोजन से पूर्व की सारी घटनाएं सम्मिलित हैं। निषेचन पूर्व की दो प्रमुख घटनाएं गैमेटोजेनेसिस तथा गैमीट ट्रांसफर है। 1.2.1.1 युग्मक जनन। जैसा कि आप जानते हैं, युग्मक जनन नर तथा मादा दो प्रकार के युग्मकों की गठन प्रक्रिया को संदर्भित करता है। युग्मक एक प्रकार से अगुणित कोशिकाएं होती हैं। कुछ शैवालों में दो युग्मक देखने में एक दूसरे के समान दिखाई पड़ते हैं, इसी कारण वह समयुग्मकी कहलाते हैं, क्योंकि इनकी एकरूपता के कारण हम इन्हें नर तथा मादा युग्मकों के रूप में श्रेणीबद्ध नहीं कर सकते। हालांकि अधिकतर लैंगिक प्रजनक जीवों द्वारा आकारिकी रूप से स्पष्ट दो प्रकार के पैदा किए जाते हैं। इस प्रकार के जीवों में नर युग्मकों का पुमड़ू या शुक्राणु कहते हैं, जबकि मादा युग्मकों को अंड अथवा डिंब कहते हैं। जीवों में लैंगिकता। सामान्यतः जीवों में जनन के दौरान दो भिन्न समष्टियों के युग्मकों में युग्मन होता है, परंतु यह सदा के लिए सत्य तथ्य नहीं है। यदि आप कक्षा 11 के उदाहरणों का स्मरण करें तो क्या स्वतः निषेचन की प्रक्रिया को पहचान सकते हैं? यद्यपि पादपों में इसका उदाहरण प्रस्तुत करना आसान है, पादप में नर तथा मादा दोनों जनन संरचनाएं पाई जाती हैं, परंतु जब एक ही पादप में दोनों नर तथा मादा जनन संरचनाएं पाई गईं तो वह द्विलिंगी अथवा जब वह भिन्न भिन्न पादपों में तो एक लिंगी कहलाता है। बहुत सी फंजाई तथा पादपों में द्विलिंगी स्थिति को लिखित करने के लिए उभयलिंगाश्रयी तथा समथैलसी का प्रयोग करते हैं। एक लिंगता की स्थिति को लिखित करने के लिए एक लिंगाश्रयी तथा विषम थैलसी शब्द प्रयुक्त किए जाते हैं। पुष्पी पादपों में एक लिंगी नर पुष्प पुंकेसरी होता है, अर्थात पुंकेसर वहन करने वाला, मा, जबकि मादा पुष्प स्त्री केसर अर्थात स्त्री केसर धारण किए रहता है। कुछ पुष्पी पादपों में एक अकेला पादप उभयलिंगाश्रयी हो सकता है और इनमें पैदा होने वाले पुष्प एक लिंगी तथा द्विलिंगी दोनों हो सकते हैं, जबकि मादा पुष्प स्त्री केसर धारण करता है। उभयलिंगाश्रयी उभयलिंगाश्रयी पादपों के कुछ उदाहरण कुकरबिटो तथा नारियल वृक्ष हैं, जबकि पपीता तथा खजूर एक लिंगाश्रयी के उदाहरण हैं। उन युग्मक प्रकारों के नाम लिखें जो पुंकेसरी एवं स्त्री केसरी पुष्पों से बनते हैं। इसी प्रकार से प्राणियों में क्या होता है? क्या सभी प्रजातियों के व्यष्टि में नर अथवा मादा पाए जाते हैं अथवा जिनमें दोनों लिंग एक साथ एक ही प्राणी में पाए जाते हैं? आप संभवतः अनेक एकलिंगीय प्राणी प्रजातियों की सूची बना सकते हैं। प्राणियों में केचुए, स्पंज, टेपवॉर्म तथा जोंक द्विलिंगी प्राणियों के प्रारूपिक उदाहरण हैं। इनमें नर तथा मादा जनन अंग दोनों ही उभयलिंगी द्विलिंगी एक प्राणी में पाए जाते हैं। तिलचट्टा एक लिंगी प्राणी का उदाहरण। यहाँ पे आप डायग्राम्स देख सकते हैं 1.6, जिसमें आप अर्थवॉर्म, कॉकरोच, पादप, मार्केंशिया, शकरकंद सारे देख सकते हैं।
युग्मक संरचना के दौरान कोशिका विभाजन सभी विषम युग्मकी प्रजातियों में युग्मक प्रायः दो प्रकार के होते हैं, जो नर तथा मादा कहलाते हैं। युग्मक अगुणित होते हैं, चाहे उनके जनक जिससे भी उत्पन्न हो वह अगुणित हो अथवा द्विगुणित ही क्यों ना हो। एक गुणित जनक सूत्री विभाजन के द्वारा युग्मक उत्पन्न करते हैं। क्या इसका अर्थ यह है कि जो जीव अगुणित हैं उनमें अर्धसूत्री विभाजन कभी भी संपन्न नहीं होता? उस शैवाल के जीवन चक्र के चार्ट को ध्यान से देखें जिसे आपने कक्षा 11 में देखा था, चैप्टर थर्ड में, ताकि आपको उपयुक्त उत्तर मिल सके। बहुत से जीव जिनका संबंध मोनेरा, फंजाई, शैवाल तथा ब्रायोफाइट से है, वह अगुणित पादप काय होते हैं और वे जीव जिनका संबंध टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म तथा अधिकांश प्राणी जिनमें मनुष्य भी शामिल है, उनकी जनकीय काय द्विगुणित होती है। यह स्पष्ट हो चुका है कि अर्धसूत्री विभाजन जो न्यूनकारी विभाजन है और जहां द्विगुणित काय अगुणित युग्मकों को उत्पन्न करता है। द्विगुणित जीवों में अर्धसूत्री कोशिका अर्धसूत्री विभाजन से होकर गुजरती है। अर्धसूत्री विभाजन के अंत में गुणसूत्रों का केवल एक सेट प्रत्येक युग्मक से निगमित करता है। सारणी 1.1 का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें। जीवों के द्विगुणित तथा अगुणित सूत्रों की संख्या को भरें। क्या आपको यहाँ अर्धसूत्री कोशिका, अर्धसूत्राणु और 2n और गुणसूत्र n के बीच कोई संबंध दिखाई पड़ता है? यहाँ मैं आपको टेबल दिखाती हूँ। इस टेबल में आपको फिल करना है n value and 2n value. Example आप यहाँ देख सकते हैं, मनुष्य का दे रखा है। 1.2.1 युग्मक स्थानांतरण। इनके निर्माण के पश्चात नर तथा मादा युग्मक कायिक रूप से एक दूसरे के निकट आते हैं ताकि निषेचन की क्रिया सफलतापूर्वक संपन्न हो सके। क्या आपको कभी आश्चर्य नहीं होता कि ये युग्मक आपस में कैसे मिलते हैं? अधिकतर जीवों में नर युग्मक चलनशील तथा मादा अचल तथा स्थानबद्ध होते हैं। कुछ फंजाई और शैवालों में असाधारण रूप से दोनों किस्मों के युग्मक चलनशील होते हैं। इन्हें एक माध्यम की आवश्यकता होती है जिसमें नौकर नर युग्मक गति करता है। अधिकांश साधारण पादपों जैसे शैवाल, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा में जल ही माध्यम होता है जिसमें होकर युग्मकों का स्थानांतरण संपन्न होता है। नर युग्मकों की एक बहुत बड़ी संख्या यद्यपि मादा युग्मक तक पहुंचने में असमर्थ होती है, तथापि परिवहन के दौरान नर युग्मकों की हानि को पूरा करने के लिए नर युग्मक मादा युग्मकों की तुलना में कई हजार गुना अधिक संख्या में पैदा होते हैं। बीजीय पादपों में परागकण नर युग्मकों को वाहक के रूप में कार्य करते हैं तथा अंडप में अंड होता है। परागकण परागकोश में उत्पन्न होते हैं तथा निषेचन संपन्न हो उससे पहले ही यह परागण परागकण वर्तिकाग्र में स्थानांतरित हो जाने चाहिए। द्विलिंगियों में स्वतः निषेचनीय पादप जैसे मटर में परागकणों का वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण अपेक्षाकृत सरल होता है क्योंकि इनमें परागकोश तथा वर्तिकाग्र एक दूसरे के निकट स्थित रहते हैं। परागकण जैसे ही झड़ने लगते हैं उसके तुरंत बाद ये वर्तिकाग्र के संपर्क में आते हैं।
पर परागणित पादपों में इस विशिष्ट घटना को परागण यानी पॉलिनेशन कहते हैं। इसमें वर्तिकाग्र पर परागकणों का स्थानांतरण सुगमता पूर्वक संपन्न हो जाता है। परागकण वर्तिकाग्र पर अंकुरित होते हैं तथा परागनली नर युग्मकों को अपने साथ लेती हुई अंडप के भीतर प्रवेश कर जाती है। अंड के पास नर युग्मकों को अपने से बाहर निकाल देती है। एक लिंगाश्रयी प्राणियों में चूंकि नर तथा मादा युग्मक विभिन्न व्यष्टियों में बनते हैं, ऐसे में जीव को युग्मकों के स्थानांतरण के लिए एक विशेष क्रियाविधि विकसित करनी पड़ती है। लैंगिक जनन में इस सर्वाधिक विशिष्ट घटना के लिए निषेचन हेतु सफलतापूर्वक स्थानांतरण तथा युग्मकों का साथ साथ आना अनिवार्य होता है। 1.2.2 निषेचन। लैंगिक जनन की सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं रोमांचक घटना संभवतः युग्मक का युग्मन है। यह प्रक्रिया साइनोगैमी कहलाती है, सॉरी सिनगैमी कहलाती है, जिसके परिणाम स्वरूप जाइगोट का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया के लिए भी फर्टिलाइजेशन की बहुधा प्रयोग किया जाता है। यद्यपि युग्मक संलयन तथा निषेचन शब्दों का प्रयोग बहुधा होता रहता है, हालांकि ये एक दूसरे के पूरक हैं। परंतु तब क्या होगा यदि युग्मक संलयन संपन्न ही ना हो पाए? हालांकि कुछ जीवों में जैसे कि रोटिफर्स में मधुमक्खियों और यहाँ तक कुछ छिपकलियों तथा पक्षी आदि में बिना निषेचन अर्थात नर युग्मक के युग्मन के बिना ही मादा युग्मक नए जीव के निर्माण हेतु विकसित होने लगता है। इस प्रकार की घटना को पार्थेनोजेनेसिस कहलाती है। युग्मक संलयन कहाँ संपन्न होता है? अधिकतर जलीय जीवों में जैसे अधिकतर शैवालों और मछलियों में, यहाँ तक कि जल स्थल चर प्राणियों में युग्मक संलयन बाहरी माध्यम में अर्थात जीव के शरीर के बाहर संपन्न होता है। इस प्रकार के युग्मक संलयन को बाह्य निषेचन यानी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। बाह्य निषेचन करने वाले जीव दो लिंगी में व्यापक समकालिता प्रदर्शित करते हैं तथा बाहरी माध्यम युग्मक संलयन के अवसर को बढ़ाने के लिए काफ़ी संख्या में युग्मक निर्मुक्त करते हैं। ऐसे बोनी फिश एवं मेढकों में होता है, जहां भारी संख्या में संतानें पैदा होती हैं, परंतु इसमें सबसे बड़ी कमी यह है कि इनकी संतानें शिकारियों का शिकार होने जैसी नाजुक स्थितियों से गुजरती हैं और वयस्क होने तक उनकी उत्तरजीविता काफ़ी जोखिमपूर्ण होती है। बहुत सारे स्थलीय जीवों में जैसे कि फंजाई, उच्च श्रेणी के प्राणी जैसे सरीसृप, पक्षी तथा स्तनधारी अपने अधिकतर पादप में युग्मक संलयन जीव शरीर के भीतर संपन्न होता है, अतः यह प्रक्रिया इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहलाती है। इन सभी जीवों में अंडे की रचना मादा के शरीर के भीतर होती है और वहाँ पर वह नर युग्मक से संकलित कर जाते हैं। आंतरिक निषेचन प्रदर्शित करने वाले जीवों में नर युग्मक चलनशील होते हैं और उन्हें अंडे के साथ युग्मन करने के लिए अंडे तक पहुंचना होता है। इस प्रक्रम हेतु जो शुक्राणु पैदा होते हैं उनकी संख्या विशाल होती है, परंतु जो अंडे उत्पन्न होते हैं उनकी संख्या अपेक्षाकृत कम होती है। बीजीय पादपों में यद्यपि अचलनशील नर युग्मक परागनली द्वारा मादा युग्मक तक पहुंचते हैं। 1.2.3 निषेचन पश्च घटनाएं। लैंगिक जनन में होने वाली घटनाओं के पश्चात युग्मनज का निर्माण होता है, यही पश्च निषेचन घटनाएं कहलाती हैं। 1.2.3.1 युग्मनज।
द्विगुणित युग्मनज का निर्माण सभी लैंगिक जनन करने वाले जीवों में सर्वव्यापी है। बाह्य निषेचन करने वाले सभी जीवों में युग्मनज का युग्मज का निर्माण बाह्य माध्यम में होता है, जबकि वह जीव जिनमें आंतरिक निषेचन होती है उनके शरीर के भीतर युग्मनज की संरचना होती है। युग्मनज के आगे का विकास जीवों के अपने जीवन चक्र तथा वहां के पर्यावरण पर निर्भर करता है। फंजाई एवं शैवाल से संबद्ध जीवों में युग्मनज एक मोटी भित्ति को विकसित करते हैं जो उनकी शुष्कन तथा क्षति से रक्षा करती है। यह अंकुरण से पूर्व काफी समय की विश्रांत काल में रहते हैं। द्विगुणित जीवन चक्र वाले जीवों में युग्मनज अर्धसूत्रण द्वारा विभाजित होकर अगुणित अंडाणु का निर्माण होता है, जो अगुणित व्यष्टि के रूप में वृद्धि करता है। आपने ग्यारहवीं कक्षा की पुस्तक का अध्ययन करें और पता लगाएं कि द्विगुणित तथा समद्विगुणिता गुणितक हैप्लोडिप्लॉन्टिक जीवन चक्र वाले जीवों में युग्मनज का निर्माण किस प्रकार से विकास करता है। युग्मनज एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के जीव के बीच की महत्वपूर्ण कड़ी है जो प्रजातियों की निरंतरता को सुनिश्चित करती है। प्रत्येक लैंगिक प्रजनक जीव यहाँ तक कि मानव जीवन की शुरुआत एक एकल कोशिका युग्मनज के रूप में होती है। 1.2.3.2 भ्रूणोद्भव। भ्रूणोद्भव युग्मनज से एम्ब्रियो के विकास की प्रक्रिया को संदर्भित करता है, इसे एम्ब्रियोजेनेसिस भी कहते हैं। एम्ब्रियोजेनेसिस के दौरान युग्मनज कोशिका विभाजन तथा कोशिका विभेदीकरण से गुजरता है। भ्रूण विकास के दौरान जहां कोशिका विभाजन से कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है, वहीं कोशिका विभेदीकरण से कोशिकाओं के समूह एक निश्चित रूपांतरण से गुजर कर विशेषीकृत ऊतकों एवं अंगों की रचना करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जीवों का निर्माण होता है। आप पिछली कक्षा में कोशिका विभाजन तथा विभेदीकरण की प्रक्रिया के अवश्य विषय में अध्ययन कर चुके हैं। प्राणियों में अंड प्रजनक तथा सजीव प्रजनक श्रेणियों में विभक्त किया गया है, जो इस तथ्य पर आधारित है कि युग्मनज ने मादा जनक के शरीर के बाहर विकास किया है अथवा भीतर अर्थात उसका जन्म निषेचित व अनिषेचित अंडों के द्वारा हुआ अथवा शिशु के रूप में प्रसव से जन्म हुआ। अंड प्रजनक प्राणियों जैसे कि सरीसृप वर्ग तथा पक्षी आदि के द्वारा पर्यावरण के सुरक्षित स्थान पर निषेचित अंडे दिए जाते हैं, जो कठोर कैल्शियम युक्त कवच से ढके रहते हैं, जो एक निश्चित निवेशन अवधि के पश्चात स्फुटन द्वारा नए शिशु को जन्म देते हैं। जबकि दूसरी ओर सजीव प्रजनक जीवों में अधिकतर स्तनधारी जिनमें मानव शामिल हैं। मादा जीव के शरीर के भीतर युग्मनज विकसित होकर शिशु का विकास करता है और एक निश्चित अवधि एवं विकास चरणों को पूरा करने के बाद मादा जीव के शरीर से प्रसव द्वारा पैदा किए जाते हैं। भ्रूणीय सही देखभाल तथा संरक्षण के कारण सजीव प्रजनक जीवों के उत्तर जीवित रहने के सुअवसर बढ़ जाते हैं। पुष्पीय पादपों में युग्मनज का निर्माण बीजांड के अंदर होता है। निषेचन के पश्चात पुष्प के बाह्य दल पंखुड़ी तथा पुंकेसर मुरझाकर झड़ जाते हैं। क्या आप एक ऐसे पादप का नाम बता सकते हैं जिनमें बाह्य दल पुष्प से जुड़े रहते हैं, यद्यपि स्त्री केसर पादप से जुड़ा रहता है? युग्मनज भ्रूण में बीजांड बीज विकसित हो जाता है, अंडाशय फल के रूप में विकसित होती है और आगे चलकर के फल की भित्ति का निर्माण करती है। इसे पेरिकार्प कहते हैं। इसका कार्यफल को सुरक्षा प्रदान करना है। विकिरण के पश्चात बीज अनुकूल परिस्थितियों के आने पर अंकुरित होता है तथा नए पादप को जन्म देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चित्र 1.8।
सारांश, जनन एक प्रजाति को पीढ़ी दर पीढ़ी जीवित रहने योग्य बनाता है। जीवों के जनन को व्यापक रूप से दो श्रेणियों में विभक्त किया जा सकता है, अलैंगिक तथा लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन के अंतर्गत युग्मक अथवा युग्मकों का युग्मन शामिल नहीं है। ऐसे जीव जिनके शरीर की संरचना अपेक्षाकृत साधारण होती है, उनमें यह प्रक्रिया सामान्य रूप से पाई जाती है, जैसे कवक, शैवाल तथा कुछ अकशेरुकी प्राणी। अलैंगिक प्रजनन द्वारा निर्मित संतति एक समान होते हैं, इन्हें क्लोन भी कहा जा सकता है। अधिकांशतः शैवालों तथा कवकों में चल बीजाणु, कोनिडिया आदि सामान्य अलैंगिक संरचनाएं होती हैं। मुकुलन तथा जिमुलन का निर्माण प्राणियों में सामान्य अलैंगिक विधि देखी गई है। प्रोकैरियोट तथा एक कोशिकीय जीव जनक कोशिकाओं के कोशिका विभाजन अथवा द्विखंडन द्विखंडन युग्मन से उत्पन्न होते हैं। अनेक जलीय जीवों, पुष्पी पादपों की स्थलीय प्रजातियों की संरचनाएं जैसे उपरिभूस्तरीय प्रकंदों, अंतःभूस्तरीय कंदों व भूस्तरिका आदि में नई संतानों को पैदा करने की क्षमता होती है। इस प्रकार के अलैंगिक जनन की विधि को कायिक प्रवर्धन कहते हैं। लैंगिक जनन के अंतर्गत युग्मकों का निर्माण तथा युग्मन शामिल है। अलैंगिक जनन की तुलना में यह एक जटिल एवं धीमी प्रक्रिया है। अधिकांश उच्च श्रेणी के प्राणी पूर्णतः लैंगिक विधि द्वारा जनन करते हैं। लैंगिक जनन की घटना को निषेचन पूर्व निषेचन तथा निषेचन के बाद की घटना में श्रेणीबद्ध किया जा सकता है। निषेचन पूर्व घटना के अंतर्गत युग्मक जनन तथा युग्मक स्थानांतरण, जबकि निषेचन पश्च में युग्मक का निर्माण तथा भ्रूणोद्भव को ही शामिल किया गया है। जीव द्विलिंगी तथवा अथवा एक लिंगी हो सकते हैं। पादपों में एक लैंगिक विविधता अपेक्षाकृत अधिक होती है, विशेषकर पुष्पीय पादपों में, क्योंकि यह विविध प्रकार के पुष्पों को उत्पन्न कर सकते हैं। पादपों को उभय लिंगाश्रयी एवं एक लिंगाश्रयी में परिभाषित किया गया है, हालांकि पुष्प द्विलिंगी एवं एकलिंगी हो सकते हैं। युग्मक प्राकृतिक रूप से सदैव अगुणित होते हैं और प्रायः अगुणित जीवों को छोड़कर जहां युग्मकों का निर्माण समसूत्रण द्वारा होता है, यह समसूत्री विभाजन के प्रत्यक्ष उत्पाद माने जाते हैं। लैंगिक जनन में नर युग्मक का स्थानांतरण वास्तव में एक अपरिहार्य घटना है। यह द्विलिंगी जीवों में अपेक्षाकृत सरल होती है। एक लिंगी प्राणियों में यह मैथुन द्वारा संपन्न होती है। पुष्पीय पादपों में एक विशेष प्रक्रिया जिसे परागण कहते हैं, परागकणों का स्थानांतरण होता है। युग्मक संलयन नर एवं मादा युग्मकों के मध्य संपन्न होता है। युग्मक संलयन जीव की काय के बाहर अथवा अंदर कहीं भी हो सकता है। युग्मक संलयन के परिणाम स्वरूप एक विशेष कोशिका जिसे युग्मनज कहते हैं का निर्माण होता है। युग्मनज से भ्रूण के विकास की प्रक्रिया भ्रूणोद्भव कहलाती है। प्राणियों में इसके निर्माण के तुरंत बाद युग्मनज बनने लगता है। प्राणी अंड प्रजक या सजीव प्रजक दोनों हो सकते हैं। सजीव प्रजक जीवों में भ्रूणीय संरक्षण एवं भली प्रकार से देखभाल को अच्छा समझा गया है। पुष्पी पादपों में निषेचन के पश्चात अंडाशय फल में विकसित होता है तथा बीजांड परिपक्व होकर बीज बनाता है। फल के भीतर परिपक्व बीज अगली पीढ़ी का संचारक भ्रूण होता है। और इसी के साथ में आपका ये फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब बचे हैं आपके तीन chapter, sexual reproduction in flowering plant, human reproduction and reproductive health. बहुत जल्दी इन तीनों की भी Audiobook को पूरा करके मैं आप लोगों के लिए कंपाइल्ड Audiobook प्रोवाइड कर दूंगी।
आप लोगों को ये Audiobook कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Audiobook में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जैसे stay tune with me, bye bye.